नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Verma Tech यूट्यूब चैनल में। आज के इस वीडियो में दोस्तों आप लोगों के लिए एक बहुत ही ज़रूरी और इंपॉर्टेंट अपडेट लेकर के आ गए हैं, जो कि दोस्तों यहाँ पे जो बिहार पॉलिटेक्निक का एग्जाम होने वाला था उसमें दोस्तों यहाँ पे कुछ बदलाव किया गया है। जो कि पिछला एग्जाम 9 और 10 तारीख को होने वाला था उसको दोस्तों डेट को बढ़ाया गया था। आप लोग को पता ही है तीस और इकतीस तारीख को अब एग्जाम होने वाला है। अब इसमें भी दोस्तों एक नया चीज़ अपडेट किया गया है, तो उसी के बारे में दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आप लोग को बहुत ही आसान और सरल भाषा में बतलाएंगे। चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दीजिएगा। और दोस्तों आप लोग को वीडियो अच्छा लगेगा तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा। सबसे पहले दोस्तों आप लोग को बीसीईसी के ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाना है। आने के बाद दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं जो डीसीसी वाला है, इस पे क्लिक करके आइएगा तो यहाँ पे देख सकते हैं इंपॉर्टेंट नोटिस जारी किया गया है। तो इस पे दोस्तों क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे कुछ इस प्रकार से नोटिस खुलेगा। अब यहाँ पे दोस्तों देखिए, हम सिंपल आप लोग को आसान भाषा में बतला देते हैं कि यहाँ पे हुआ क्या है। बहुत सारा दोस्तों यहाँ पे कंफ्यूजन जारी कर दिया गया है, लेकिन हम आप लोग को आसान भाषा में बतलाते हैं। यहाँ पे दोस्तों आप लोग देख लीजिएगा, बताया गया है स्पष्ट कि इस परीक्षा के लिए कुल इक्कीस जिलों में परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं, जिसमें यहाँ पे देख सकते हैं पटना से बांका जोन के पूर्व निर्धारित परीक्षा केंद्र कोड क्रमशः यहाँ पे बताया गया है को अपरिहार्य कारणों से परिवर्तित करते हुए इसके स्थान पर नियमित नया परीक्षा केंद्र बनाया जाता है। यहाँ पे बताया गया है कि जो ऊपर मतलब जिला का नाम दिया गया है, जोन का नाम दिया गया है, उसका में अगर आप लोग का सेंटर गया होगा तो उसको यहाँ पे परिवर्तित कर दिया गया है, मतलब कि दूसरा सेंटर बना दिया गया है। तो अब आप दोस्तों यहाँ पे देख लीजिएगा कि जो आप लोग का अगर सेंटर पहले पहले तो दोस्तों आप लोग को नीचे यहाँ पे आइएगा तो यहाँ पे एक अपडेट है जो कि पहला है कि नए एवं परिवर्तित परीक्षा केंद्रों के लिए सेंटर कोड एवं निर्गत एडमिट कार्ड ही वैध रहेंगे। मतलब कि जो पुराना वाला एडमिट कार्ड है वही आप लोग को लेके एग्जाम देने जाना है। अब यहाँ पे दोस्तों देखिए जो मैटर है वो ये है कि यहाँ पे जो जिला का नाम बताएं, अगर इस जिला में आप लोग का सेंटर गया होगा तो यहाँ पे जो परीक्षा केंद्र है उसको परिवर्तित कर दिया गया है। तो आप लोग कैसे चेक कर सकते हैं कि हमारा जो परीक्षा केंद्र था वो कौन सा मतलब कि कॉलेज में गया है, तो उसको चेक करने के लिए दोस्तों यहाँ पे सिंपली जारी कर दिया गया है लिस्ट कि आप लोग देखिए यहाँ पे अगर ये वाला कॉलेज था government girls senior secondary school Shastri Nagar Patna, तो इसको दोस्तों देख सकते हैं चेंज करके यहाँ पे भेज दिया गया है Kamal Nehru senior secondary girls school. यहाँ पे दोस्तों आप लोग हर एक जिला का दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे लिस्ट जारी कर दिया गया हर एक कॉलेज का। इधर दोस्तों देख सकते हैं लिखा हुआ है पूर्व निर्धारित परीक्षा केंद्र और इधर नया परीक्षा केंद्र है। मतलब कि बताया गया है कि अगर आप लोग को इस वाले लिस्ट में से कोई कॉलेज में आप लोग को परीक्षा देने के लिए गया होगा सेंटर, तो इसको दोस्तों परिवर्तित कर दिया गया है, यानी कि चेंज कर दिया गया है ये वाला लिस्ट में। तो अगर आप लोग अपना एडमिट कार्ड खोल लीजिएगा और उसके बाद यहाँ पे आप लोग ये कॉलेज का नाम मिला लीजिएगा कि इस कॉलेज में से अगर किसी में गया है तो इसके बगल में ठीक सामने आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे दूसरा कॉलेज का नाम बताया गया है, इसमें आप लोग को जाके परीक्षा देना होगा, जहां तक हमको उम्मीद है। दोस्तों यहाँ पे आप लोग को सिर्फ यही बताया गया है। अगर दोस्तों यहाँ पे देखिए और अपडेट दिया गया है कि उक्त के अनुसार पूर्व निर्धारित परीक्षा केंद्र के सभी अभ्यर्थियों को नए परीक्षा केंद्र पर उपरोक्त परीक्षा में बैठेंगे। यहाँ पे बताया गया है कि उपरोक्त जितना भी ऊपर लिस्ट दिया गया है उसका मतलब कि जितना भी परीक्षार्थी है उन नए परीक्षा केंद्र पर जो कि परिवर्तित परीक्षा केंद्र है उस वाले परीक्षा केंद्र पर जाकर एग्जाम देंगे। और यहाँ पे दोस्तों देखिए बताया गया कि तीस एवं इकतीस तारीख के लिए पूर्व निर्धारित अन्य सभी परीक्षा केंद्र पूर्ववत रहेंगे। मतलब कि अगर बाकी जितना भी कॉलेज है वो सब सेम रहेगा। अगर आप लोग को इस लिस्ट में से नाम नहीं है, मतलब कि पहले तो आप अपना जिला चेक कर लीजिएगा कि जोन जिला में आप लोग का परीक्षा केंद्र गया होगा, अगर वो जिला का नाम इस जिला में से मैच करता है तो समझिए कि आप लोग का जो सेंटर है एग्जाम का वो बदल गया है। अगर आप लोग का इस जिला में से लिस्ट में नाम मैच नहीं करता है तो समझिए कि आप लोग का जो है वही है, सिर्फ डेट चेंज हुआ है, एडमिट कार्ड वही रहेगा, क्योंकि नीचे बताया गया है स्पष्ट आप लोगों को कि जो पुराना वाला एडमिट कार्ड है वही से आप लोग को एग्जाम देना है और जो डेट है वही चेंज हुआ है। अब आप लोग यहाँ पे चेक कर सकते हैं कि अगर आप लोग का कॉलेज इसमें से आता है तो इसको दोस्तों पलट कर ये वाला नया परीक्षा केंद्र बनाया गया है। तो यहाँ पे मेन अपडेट आप लोगों के लिए यही दिया गया है कि आप लोग का जो भी परीक्षा केंद्र है उसको बदला गया है। चलिए दोस्तों बस आप लोग को इतना ही अपडेट देना था कि अगर आप लोग का ऐसा प्रॉब्लम है तो आप लोग चेक कर सकते हैं कि आप लोग का जो भी सेंटर कोड नया और पुराना वाला जारी कर दिया गया है। आप लोग पूरा अपना एडमिट कार्ड निकाल के बढ़िया से चेक कर लीजिएगा और अगर कोई भी प्रकार के आप लोग को दिक्कत है तो आप लोग comment बॉक्स में comment कर सकते हैं या व्हाट्सएप ग्रुप में ज्वाइन होकर वहाँ पर क्वेश्चन पूछ सकते हैं। चलिए दोस्तों उम्मीद करते हैं आप लोग को वीडियो पसंद पड़ा होगा। वीडियो पसंद पड़ा है तो दोस्तों वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दें। मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।